Welcome friends on Sky Educare. Friends, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है भारत के भौतिक प्रदेशों से, और टॉपिक का नाम है भारत के सागर तटवर्ती प्रदेश और द्वीप समूह। तो हम सबसे पहले बात करेंगे भारत के सागर तटवर्ती प्रदेशों पर, ठीक है। तो लेके चलते हैं हम भारत के सागर तटवर्ती प्रदेश। अगर हम बात करते हैं भारत के सागर तटवर्ती प्रदेशों पे, तो हम जैसा एक और तो हमारे अब जानते हैं हम अरब सागर है, एक और है हमारे साथ बंगाल की खाड़ी, एक और है अरब सागर और एक और है बंगाल की खाड़ी हमारे साथ। तो इसको हम बोलते हैं पश्चिमी तट और इसको हम बोलते हैं पूर्वी तट, पश्चिमी तट और पूर्वी तट, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं पश्चिमी तट की। तो पश्चिमी तट जो प्रारंभ होता है वो सरक्रीक क्षेत्र से प्रारंभ होता है, सरक्रीक से प्रारंभ होकर कन्याकुमारी तक लास्ट में, सरक्रीक से प्रारंभ होकर कन्याकुमारी तक लास्ट में ये हमारा क्या है, विस्तार है। अब अगर हम इस विस्तार की बात करते हैं, इस विस्तार की अगर हम बात करते हैं तो इसमें हमें कुछ तटवर्ती क्षेत्र जो हैं वो देखने को मिलते हैं। इनमें कौन-कौन होता है, जैसे ये सरक्रीक से लेके हमारे कच्छ की खाड़ी तक, इसको पूरा कहते हैं हम कच्छ का तट, कच्छ का तट, कच्छ का तट, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे ये हमारा कच्छ की खाड़ी से लेकर यहाँ दमन तक, दमन, ठीक है, ये पूरा जो तट है इस तट को हम कहते हैं सौराष्ट्र तट, सौराष्ट्र तट, ठीक है। कच्छ का तट और सौराष्ट्र का तट, ये कच्छ का तट और सौराष्ट्र का जो तट है सम्मिलित रूप से अगर इनको हम एक ही नाम देना चाहें तो सम्मिलित रूप से हम इनको कहते हैं गुजरात का मैदान, गुजरात का मैदान। सम्मिलित रूप से हम इनको क्या कहेंगे, सम्मिलित रूप से हम इनको कहेंगे गुजरात का मैदान। क्या कहेंगे भाई, गुजरात का मैदान, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब आगे चलते हैं तो दमन से गोवा पहुंच जाते हैं हम, दमन से गोवा, दमन से गोवा तक हम जब चलते हैं तो दमन से गोवा जिसमें महाराष्ट्र पूरा आ जाता है, तो हम इसको कहते हैं हमारा कोंकण तट, कोंकण तट। अब यहाँ से गोवा से लेके कर्नाटक में एक स्थान है मंगलोर, मंगलोर, गोवा से मंगलोर तक, गोवा से मंगलोर तक का जो पूरा तटीय विस्तार है, गोवा से मंगलोर तक, ठीक है। इस तट को हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं कन्नड़ तट, कन्नड़ तट, कनारी तट या मंगलोर तट, ये नाम देते हैं। कन्नड़ तट, कनारी तट या मंगलोर तट, कन्नड़ तट, कनारी तट या मंगलोर तट। अब मंगलोर से लेके कन्याकुमारी तक, मंगलोर से कन्याकुमारी तक, इसको हम कहते हैं यहाँ से यहाँ तक पूरा, इसको कहते हैं मालाबार तट, मालाबार तट, या इसको हम कहते हैं केरल तट। अब यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन कैसे आता है वो जानना जरूरी है। क्वेश्चन सिंपल आता है, जैसे आपसे पूछेंगे कि कोंकण तट का विस्तार है, तो आपसे ये पूछेंगे कि कच्छ की खाड़ी से दमन तक, गो दमन से गोवा तक या गोवा से मंगलोर तक, तो आपको आंसर देना है दमन से गोवा तक। दमन से गोवा तक जो विस्तृत है वो कौन है? कोंकण तट। दमन से गोवा तक कौन विस्तृत है? कोंकण तट, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो दमन से गोवा तक विस्तृत है कोंकण तट, राइट। अब आगे बात करते हैं हम, इस मालाबार तट पर कुछ खास है। मालाबार तट पर दोस्तों देखो क्या पाया जाता है। मालाबार तट पर देखने को मिलती हैं लेगून झीलें। मालाबार तट पर देखने को मिलती हैं लेगून झीलें। अब लेगून मैं आपको बता देता हूं कि कैसे बनती हैं। लेगून झील की अगर हम बात करते हैं तो लेगून झीलें जो होती हैं, इन लेगून झील को हम प्रवाल झील भी कहते हैं, इनको हम प्रवाल झील भी कहते हैं। बट ये कभी भी आवश्यक नहीं है कि वो हमेशा प्रवाल से ही बनती हों, ठीक है। मतलब बनती कैसे हैं देखना जरा, ये हमारा स्थल है और यहाँ पे ये सागर हो गया, ये पानी है, ये पानी हो गया, ठीक है। अब अगर हम देखें तो यहाँ पे प्रवाल अपना घर बनाते हैं उथले सागरों में, प्रवाल अपना घर बनाते हैं उथले सागरों में। प्रवाल ने यहाँ पे घर बनाया, अंडे दिए, ठीक है, बड़े पैमाने पर बच्चे हुए, फिर बच्चों ने अपना पूरा जीवन काल पूरा किया, मर गए। फिर प्रवाल अपने चारों ओर, प्रवाल स्नेल के जैसे दिखते हैं, मतलब प्रवाल जो होता है ये जीव अपने चारों ओर कैल्शियम कार्बोनेट का खोल बना के रखता है, है ना, कैल्शियम कार्बोनेट का खोल बना के रखता है अपने चारों ओर। तो ये जो कैल्शियम कार्बोनेट का जो खोल है, ठीक है, जीव तो मर जाएगा लेकिन ये जो खोल है जो चूने का है वो यहाँ पे जम के मतलब जमा हो जाएगा जीव के मर जाने के बाद। अब इसी जमाव पर दूसरे प्रवाल घर बनाते हैं, जमाव के ऊपर दूसरे प्रवाल घर बनाते हैं, फिर वो मर जाते हैं, फिर उनका चूना जम जाता है, फिर ऐसे करते करते इन सभी का कैल्शियम जमते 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 चूना जमते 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 सागर के ऊपर तक आ जाता है, ठीक है। और ये वाला जो सागर था ये तो क्या है, शेष सागर, शेष सागर, और ये है प्रारंभ का सागर। तो ये जो प्रारंभ के सागर का संपर्क है इस प्रवाल भित्ति की वजह से, ये प्रवाल ने बनाया है, मूंगा ने बनाया है, शंख ने बनाया है, तो इसको हम प्रवाल भित्ति कहते हैं। तो इस प्रवाल भित्ति की वजह से ये जो सागर है, इस सागर का संपर्क इस शेष सागर से हट जाता है। इस शेष सागर से इसका संपर्क हट जाने की वजह से ये एक झील सदृश नजर आता है जिसको लेगून झील कहते हैं। अब ये आवश्यक नहीं है कि लेगून झील सदैव प्रवाल से ही बनती हो, ठीक है, ये आवश्यक नहीं है। ये कुछ भी हो सकता है कि जैसे सागरीय लहरों के द्वारा जो रेत लाई जाती है उसका जमाव सागर तटीय क्षेत्रों में होता जाए और सागर उथले हो जाएं, छिचले हो जाएं, और इससे भी यहाँ पे निर्मित जो झील होती है उसको भी हम लेगून ही कहते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो हमारे केरल तट पर जो झील पाई जाती है वो लेगून होती हैं, और केरल के जो लेगून हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केरल के जो लेगून हैं, केरल के जो लेगून हैं, केरल के लेगून को हम क्या कहते हैं, कयाल कहते हैं। केरल के लेगून को हम क्या कहते हैं, कयाल कहते हैं। केरल के लेगून क्या कहलाते हैं, कयाल कहलाते हैं। जैसे कुछ प्रसिद्ध कयाल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर है पुन्नामदा कयाल, अष्टामुडी कयाल, पुन्नामदा कयाल, अष्टामुडी कयाल, ठीक है, वेम्बनाड, वेम्बनाड, ठीक है, ये है कयाल। अब कयाल को इंग्लिश में बैक वाटर कहते हैं, ये भी ध्यान रखना। बैक वाटर यानी कि पश्च जल, ठीक है, बैक वाटर या पश्च जल कहते हैं, पुन्नामदा कयाल कहते हैं, अष्टामुडी या वेम्बनाड कहते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। पुन्ना पुन्नामदा, अष्टामुडी और वेम्बनाड इसी के नाम है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। सॉरी, मतलब कयाल के नाम है, ये कह रहा हूँ, बैक वाटर के नाम है। अब इनमें वेम्बनाड जो कयाल है उसकी एक बहुत खास बात है कि वेम्बनाड जो कयाल है भारत की सबसे लंबी झील है। वेम्बनाड जो कयाल है ये भारत की सबसे लंबी झील है, वेम्बनाड, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब हम आ जाते हैं यहाँ पे हमारा जो पूर्वी तटीय प्रदेश है यहाँ पर, ठीक है, पूर्व तटीय जो प्रदेश है यहाँ आ जाते हैं। पूर्व तटीय प्रदेश में हमारे जो गंगा नदी का मुहाना यानी हुगली नदी का जो मुहाना है, यहाँ से लेके पूरा जो हमारी चिल्का झील है, उड़ीसा में जो चिल्का झील है, इस चिल्का झील को वैसे तो हम चिल्का झील तक का जो पूरा एरिया है हम इसको उत्कल का तट कहते हैं, उत्कल तट। लेकिन इसको हम दो भागों में बांट देते हैं। तो यहाँ पे हुगली नदी या गंगा नदी का मुहाना से लेकर महानदी के मुहाने तक, महानदी का मुहाना, मुहाना समझते हो ना, मुहाना वह स्थान जहाँ नदी सागर में गिरती है। तो हुगली से महानदी का जो मुहाना है, हुगली से महानदी का जो मुहाना है, यहाँ तक का जो पूरा पोर्शन है इसको बोलते हैं बंगाल तट, बंगाल तट। और इस महानदी से लेके चिल्का तक का जो जोन है इसको कहते हैं उत्कल तट। उत्कल का अर्थ उड़ीसा होता है, इसलिए इसको उड़ीसा का तट भी कह देते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। चिल्का से लेकर आंध्र प्रदेश में एक झील होती है, झील का नाम है कोल्लेरू, कोल्लेरू। तो इस चिल्का झील से लेकर कोल्लेरू झील तक का जो जोन है, चिल्का झील से लेकर कोल्लेरू झील तक का जो जोन है, है ना, चिल्का से कोल्लेरू तक का जो जोन है, इस जोन को, चिल्का से कोल्लेरू तक का जो जोन है, इस जोन को एक नाम दिया जाता है। इस जोन को नाम देते हैं हम उत्तरी सरकार तट। यानी ये जो तट है ये क्या कहलाता है, उत्तरी सरकार तट कहलाता है, ठीक है। कोल्लेरू से लेके यहाँ पर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की सीमा के मध्य एक झील होती है हमारी पुलिकट झील, जो कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु दोनों की सीमा पर स्थित है। पुलिकट झील एक लेगून झील है, पुलिकट भी, कोल्लेरू भी एक लेगून झील है। तो यहाँ से कोल्लेरू से पुलिकट तो होता है, कोल्लेरू तो आंध्र प्रदेश में है और पुलिकट आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु दोनों में ही आ जाती है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं आंध्र तट। और पुलिकट से लेके कन्याकुमारी तक, पुलिकट से कन्याकुमारी तक इसको कहते हैं कोरोमंडल तट या तमिलनाडु का तट, कोरोमंडल तट, कोरोमंडल तट या तमिलनाडु का तट कहते हैं, ठीक है। ये ध्यान में रखना है आपको। अब यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन बताऊं, दोनों की तुलना करते हैं हम। तो ये जो पश्चिमी तट है ये तो ऐसा तट है कि यहाँ 200 सेंटीमीटर से अधिक बारिश होती है, 200 सेंटीमीटर से अधिक बारिश होती है। और यहाँ की जो जलवायु है कोपेन के अनुसार ए एम डब्ल्यू है, कोपेन के अनुसार यहाँ की जलवायु क्या है, ए एम डब्ल्यू, ठीक है। और ये वाला जो प्रदेश है यहाँ पे मानसून से बारिश ग्रीष्मकाल में नहीं होती है, यहाँ ग्रीष्मकालीन मानसून से बारिश नहीं होती है इस पूरे प्रदेश में। और इस वजह से ये जो प्रदेश है, इस प्रदेश की जो जलवायु है कोपेन के अनुसार ए और स्मॉल एस है, ए स्मॉल एस, ठीक है, ए एम डब्ल्यू और ए एस, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब यहाँ पे जो बारिश होती है इस तट पे, वो बारिश होती है लौटते मानसून से, ठीक है, और यहाँ लौटते मानसून से बारिश नहीं होती है, यहाँ बारिश होती है लौटते मानसून से।
यहाँ पे जो वन देखने को मिलते हैं सदाबहार वन देखने को मिलते हैं। यहाँ जो वन देखने को मिलते हैं शीतोष्ण प्रकार के वन देखने को मिलते हैं, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। चलो, ये तो बात हो गई हमारे विशेष सागर तटीय प्रदेशों पर, यानी कि हमने कंप्लीट तटवर्ती जो क्षेत्र है उसको जाना। अब इसके बाद हम बात करेंगे हमारे भारत में जो द्वीप समूह विस्तारित हैं उनके बारे में। द्वीप समूह के बारे में हम बात करते हैं। द्वीप समूह को हम दो भागों में बांट कर पढ़ेंगे। द्वीप समूह एक तो हो गए हमारे अरब सागरीय, अरब सागरीय और एक हो गए बंगाल की खाड़ी के, अरब सागरीय और बंगाल की खाड़ी। अरब सागर और बंगाल की खाड़ी की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी, तो अरब सागर में जो द्वीप हैं उन वो करीब 36 द्वीप हैं, ठीक है। बंगाल की खाड़ी में जो अंडमान निकोबार है, 36 जो द्वीप हैं, इनको विशेषकर हम लक्षद्वीप की संज्ञा देते हैं, लक्षद्वीप, ठीक है। और बंगाल की खाड़ी में जो स्थित द्वीप हैं वो अंडमान निकोबार कहलाते हैं, ठीक है, अंडमान निकोबार द्वीप कहते हैं। और यहाँ पे पाँच सौ बहत्तर द्वीप हैं। कितने हैं? पाँच सौ बहत्तर, ठीक है। अब दोनों ही दोनों ये केंद्र शासित प्रदेश हैं, दोनों के दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं। अंडमान निकोबार की बात करते हैं तो पाँच सौ बहत्तर जो द्वीप है यहाँ पे, ये द्वीप ज्वालामुखी से निर्मित है, सभी के सभी ज्वालामुखी निर्मित द्वीप है। और ये प्रवाल द्वीप है, यानी कि कोरल द्वीप भी कहते हैं और मूंगा द्वीप भी कहते हैं, ठीक है, प्रवाल द्वीप या मूंगा द्वीप। तो हम सबसे पहले लेते हैं बंगाल की खाड़ी के जो द्वीप हैं उनको, और फिर हम बात करेंगे लक्षद्वीप पर। बंगाल की खाड़ी के जो द्वीप हैं भारत की मुख्य भूमि से, भारत की मुख्य भूमि से करीब 2000 किलोमीटर की दूर सागर तट में बंगाल की खाड़ी में स्थित है, ठीक है। ये हमारा नॉर्थ ईस्ट भारत है, ये हमारा उत्तर पूर्वी भारत है, ठीक है। इस उत्तर पूर्वी भारत के सहारे यहाँ पे हमारा एक पड़ोसी है, इस पड़ोसी को हम कहते हैं म्यांमार, ठीक है, म्यांमार। हम पड़ोसी को क्या कहते हैं? म्यांमार, ठीक है। अब इसके नीचे हम आ जाते हैं तो हमारे भारत के जो मुख्य द्वीप हैं जिनको हम अंडमान निकोबार द्वीप कहते हैं वो प्रारंभ हो जाते हैं। तो यहाँ पे एक द्वीप आता है म्यांमार का, इस द्वीप को कहते हैं कोको द्वीप, कोको द्वीप, ठीक है, कोको द्वीप। कोको द्वीप के नीचे हमारे भारत के द्वीप समूह शुरू होते हैं। इसको हम कहते हैं उत्तरी अंडमान, उत्तरी अंडमान। इसके दक्षिण में एक द्वीप है, इसको हम कहते हैं मध्य अंडमान। मध्य अंडमान सबसे बड़ा है तो इसको थोड़ा बड़ा बना लेते हैं, मध्य अंडमान। इसके दक्षिण में एक द्वीप है जिसको कहते हैं दक्षिण अंडमान। इसके दक्षिण में एक और द्वीप है, इसको कहते हैं लघु अंडमान। इसके दक्षिण में एक और द्वीप है जिसको बोलते हैं कार निकोबार। इसके दक्षिण में एक और द्वीप है जिसको कहते हैं लिटिल निकोबार। इसके दक्षिण में एक और द्वीप है जिसको कहते हैं ग्रेट निकोबार, ग्रेट निकोबार। इसके दक्षिण में फिर इंडोनेशिया का सुमात्रा द्वीप, सुमात्रा इंडोनेशिया, ठीक है। ये हमारे द्वीप हैं, है ना। ऐसे कोको द्वीप, कोको द्वीप के दक्षिण में उत्तर अंडमान, उत्तर अंडमान के दक्षिण में मध्य अंडमान, मध्य अंडमान के दक्षिण में दक्षिण अंडमान। मध्य अंडमान सबसे बड़ा है, फिर आता है लघु अंडमान, फिर car Nicobar, little Nicobar, great Nicobar और सुमात्रा, ठीक है। ये द्वीप हैं। इनके अतिरिक्त भी कुछ द्वीप हैं, जैसे प्रसिद्ध द्वीप है लबरिंथ, लबरिंथ, रिची, लबरिंथ, रिची, स्वराज, स्वराज, सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। ये कुछ प्रसिद्ध द्वीप हैं, लबरिंथ, रिची, स्वराज, सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। अब ये जो द्वीप हैं, बड़े द्वीप, इनमें अगर हम बात करते हैं इस अंडमान निकोबार के प्रारंभ से ही, तो अंडमान निकोबार आप जानते हैं कि भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है, भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है। और अगर हम बात करें इसकी राजधानी की, तो इसकी जो राजधानी है वो पोर्ट ब्लेयर में, पोर्ट ब्लेयर है और वो स्थित है दक्षिण अंडमान पर, ठीक है। दक्षिण अंडमान में जो इसकी राजधानी है, राजधानी है पोर्ट ब्लेयर।
पोर्ट ब्लेयर, ठीक है, ये ध्यान रखना है। ओके, अब अगर हम बात करते हैं इस द्वीपों के मध्य, तो ये जो द्वीप हैं, जैसा कि हमने बात की कि ये क्या हैं, ज्वालामुखी उद्गार से निर्मित हैं, तो यहाँ पे आज भी कुछ ज्वालामुखी द्वीप देखने को मिलते हैं, सक्रिय ज्वालामुखी। और इन सक्रिय ज्वालामुखी जो द्वीप हैं, इनमें हमारे भारत का ही नहीं, दक्षिण भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी जो द्वीप है, उस द्वीप को हम कहते हैं बैरन द्वीप, यानी ज्वालामुखी द्वीप है, अभी भी है यहाँ पे ज्वालामुखी से निर्मित द्वीप है, बैरन द्वीप है यहाँ पे, तो बैरन द्वीप हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा एक अन्य और द्वीप होता है सुषुप्त ज्वालामुखी, ये तो एकमात्र जागृत ज्वालामुखी है। अन्य सुषुप्त ज्वालामुखी है यहाँ पे नारकोंडम, नारकोंडम ये सुषुप्त ज्वालामुखी है। हम ज्वालामुखी जब हम पढ़ेंगे तो उनमें हम बात करेंगे कि सुषुप्त क्या होते हैं और जागृत क्या होते हैं। तो ये नारकोंडम सुषुप्त ज्वालामुखी और वो बैरन द्वीप, ठीक है, ये ध्यान में रखना है आपको। ओके, ये तो हो गया हमारे लिए विशेष बैरन द्वीप, नारकोंडम। ओके, आगे बढ़ते हैं हम इन द्वीपों के मध्य। इन द्वीपों के मध्य देखो हमें कुछ जल संधियां देखने को मिलती हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि उत्तर अंडमान की सबसे जो चोटी है, सबसे ऊंची चोटी है, वो उत्तरी अंडमान में है, सैडल पीक, ठीक है। सैडल पीक यहाँ का सबसे ऊंचा शिखर है, 738 मीटर है सैडल पीक, उत्तरी अंडमान में है और सबसे ऊंचा शिखर है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ जल संधियां हैं, उन जल संधियों की बात करते हैं। कोको द्वीप और कोको द्वीप और उत्तरी अंडमान, कोको द्वीप और उत्तरी अंडमान के बीच में, कोको द्वीप और उत्तरी अंडमान के बीच में जो जल संधि है, ठीक है, वो जो जल संधि है कोको द्वीप और उत्तरी अंडमान के बीच में, इसको हम कहते हैं कोको वाटर स्ट्रेट, यानी कोको चैनल। क्या कहेंगे इसे? हम इसे कहेंगे कोको चैनल या कहते हैं कोको स्ट्रेट, ठीक है। उसके बाद दक्षिण अंडमान और यहाँ पर भी लघु अंडमान के बीच में भी एक जल संधि है। इस जल संधि को कहते हैं डुंकन पास। इस जल संधि को क्या कहते हैं? डुंकन पास। ऐसे आते हैं लघु अंडमान और कार निकोबार के बीच में जो जल संधि है वो है ten degree channel. Ten degree channel का मतलब है कि यहाँ से 10 डिग्री अक्षांश रेखा गुजरती है। 10 डिग्री चैनल, यहाँ से 10 डिग्री अक्षांश रेखा गुजरती है, इसलिए इसको 10 डिग्री चैनल कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये है हमारा कार निकोबार और ये है लिटिल निकोबार। तो कार निकोबार और लिटिल निकोबार के बीच में यहाँ जो जल संधि बनती है इसको बोलते हैं सोमबरेरो जलमार्ग।
सोमबरेरो, सोमबरेरो जलमार्ग, ठीक है। इसके बाद है लिटिल निकोबार और ग्रेट निकोबार। लिटिल निकोबार और ग्रेट निकोबार के बीच में यहाँ पे हमारा जो है वो है प्राइस चैनल, ठीक है। और ग्रेट निकोबार और यहाँ पे हमारे जो सुमात्रा के बीच में है, यहाँ पर आ जाता है हमारा जिसको हम बोलते हैं ग्रेट चैनल, इसको छः डिग्री चैनल भी कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे रहने वाली जो मूल जनजातियाँ हैं, मूल जनजातियाँ कौन हैं अंडमान निकोबार की मूल जनजातियाँ, उनमें आती हैं ओंग, जरावा, सेंटिनेलीज, ओंग, जरावा, सेंटिनेलीज, निकोबारियंस, निकोबारियंस, ठीक है। ओंग, जरावा, सेंटिनेलीज, निकोबारियंस, ये क्या है, निग्रिटो प्रकार की प्रजातियां हैं, निग्रिटो प्रकार की, है ना। ये निग्रिटो प्रकार की हैं, ये गहरे नीले रंग के होते हैं, है ना। ये कैसे नज़र आते हैं, नीले रंग के नज़र आते हैं, गहरे नीले रंग के नज़र आते हैं। अगर हम देखें इनको हमारे कि ये कैसे हैं, तो देखो हम निकोबारियंस को सर्च कर लेते हैं। निकोबारियंस देखो इस प्रकार के नजर आएंगे, ये निकोबारियंस लोग हैं। ये यहाँ देखो आप इसको, अंडमान निकोबार के द्वीप समूह के जो लोग हैं, खतरनाक है जरावा, इसी को देख लो आप। तो ये जो लड़का है, है ना, ये क्या है, जरावा है। जरावाज खतरनाक होते हैं। खतरनाक क्यों होते हैं, और खतरनाक फोटो नहीं आई क्या इसकी जरावा की, तो खतरनाक ये रहा लड़का। ये जरावा खतरनाक होते हैं, नीले रंग के होते हैं, नीला नज़र आ रहा है ना, नीला, तो ये नीले रंग के होते हैं। और ये खतरनाक इसलिए होते हैं क्योंकि अगर आप इनके एरिया में चले जाते हैं, आप सामान्य मतलब जो हाँ अपन जैसे लोग हैं वो इनके एरिया में चले जाते हैं तो ये उनको मार देते हैं, है ना, वो इनको मार देते हैं, ठीक है। वो, वो नहीं, ये उनको मार देते हैं, उनको ख़त्म कर देते हैं। और कुछ ऐसे हैं कि ये नरभक्षी टाइप के भी होते हैं, मतलब इन मानव को मार के खा भी जाते हैं, है ना, ऐसे हैं। तो चलो जैसे भी हैं, आ, ये हमारे बट निकोबारियंस हैं, है ना, ये ध्यान रखना है। अंडमान निकोबार आइलैंड है, खूबसूरत आइलैंड है ये हमारा। अब हम वापस चलते हैं हमारे जहाँ पे हम चैप्टर पे थे, तो हमने जान लिया था इनके बारे में। अब ओंग जरावा सेंटिनेलीज निकोबारियंस यहाँ की मूल जनजातियाँ हैं। अब इसका एरिया जो है वो आठ हज़ार दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर है। इसका जो एरिया है वो आठ हज़ार दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर का एरिया है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है हमें। ओके, ये भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश भी है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। इसके पश्चात हमारा जो द्वीप समूह रह जाता है वो है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है लाख द्वीपों का समूह। लाख द्वीपों का समूह, लाख द्वीप का मतलब एक लाख द्वीपों का समूह, लक्ष द्वीप है ना, लक्ष द्वीप। तो लक्ष्य का अर्थ होता है लाख, लाख द्वीपों का समूह है, बट यहाँ पे लाख द्वीप नहीं है, करीब छत्तीस ही द्वीप हैं जिनमें ग्यारह पे तो मानव रहते हैं, बाकी सारे निर्जन हैं। ये हैं कहाँ? ये अरब सागर में है, अरब सागर में है, ठीक है। अरब सागर में यहाँ पे एक द्वीपीय देश है हमारा, द्वीपीय देश का नाम है मालदीव, द्वीपीय देश है हमारा मालदीव, ठीक है। और यहाँ पे हमारी एक रेखा है, अक्षांश रेखा गुजरती है, इस अक्षांश रेखा को कहते हैं एट डिग्री उत्तर अक्षांश रेखा, इसीलिए इसको हम एट डिग्री चैनल की संज्ञा देते हैं, एट डिग्री चैनल की संज्ञा देते हैं। और यहाँ पर हमारा जो द्वीप है वो द्वीप आता है मिनिकोय, मिनिकोय द्वीप, मिनिकॉय, ठीक है। तो मालदीव और मिनिकोय के बीच में जो जलसंधि बनती है वो है एट डिग्री चैनल। उसके बाद यहाँ पे लक्षद्वीप के मुख्य जो द्वीप हैं वो आ जाते हैं। लक्षद्वीप के मुख्य द्वीप हैं बिखरे पड़े, इनमें एक और द्वीप है, इसको हम कहते हैं एंड्रोत। एंड्रोत, ये एंड्रोत जो द्वीप है ये लक्षद्वीप में समस्त जो द्वीप है उनमें सबसे बड़ा द्वीप है। और ये जो सम्मिलित मिलकर क्या कहलाते हैं, लक्षद्वीप ही कहलाते हैं, लक्षद्वीप। अब लक्षद्वीप और मिनिकोय के बीच में यहाँ पे जो रेखा गुजरती है इसको हम कहते हैं नाइन डिग्री चैनल। तो ये नौ डिग्री अक्षांश रेखा यहाँ से गुजरती है, इसलिए नाइन डिग्री चैनल कहते हैं। और क्वेश्चन बनता है कि जो नौ डिग्री चैनल है किसको किससे अलग करता है, तो ये लक्षद्वीप जो समूह है, एंड्रोथ को अलग से नहीं लिखते हैं, ये पूरा लक्षद्वीप ही है। तो इस लक्षद्वीप जो चैनल है, इस लक्षद्वीप को मिनिकोय से अलग करती है नाइन डिग्री चैनल। इसको आप हटाई दो, सीधा ही याद रखना कि आप नहीं तो आप कंफ्यूज होगे। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये लक्षद्वीप का ही पार्ट है। मिनिकोय को हम लक्ष है तो लक्षद्वीप का ही, लेकिन लक्षद्वीप जो ग्रुप है, जो द्वीपों का समूह है, उससे दूर दक्षिण में है, है ना, ये ध्यान रखना है। तो लक्षद्वीप और मिनिकोय के मध्य है नाइन डिग्री चैनल, और एंड्रोत यहाँ का सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है। इसके अलावा फिर यहाँ पर है अमीनी द्वीप और ऊपर है कनानोरे।
अमीनी द्वीप और यहाँ है कनानोरे। तो यहाँ पे जो अक्षांश रेखा गुजरती है वो 11 डिग्री है। तो इन दोनों के बीच में जो चैनल आता है वो कौन आता है, 11 डिग्री चैनल। लक्षद्वीप पूरी तरह से कोरल से बने हैं और कोरल का जो विकास हुआ है वो गोंडवाना लैंड की प्राचीन चट्टानों पर हुआ है। तो वर्तमान में तो ये पूरी तरह से कोरल द्वीपों के ही भाग है, ठीक है। अब ये जो द्वीप है यहाँ की खास बात क्या है, खास बात ये, ये है कि लक्षद्वीप भी हमारा एक केंद्र शासित प्रदेश है। लक्षद्वीप भी हमारा एक केंद्र शासित प्रदेश है और भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। मात्र 32 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है, मात्र 32 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। इसकी राजधानी कवारती जो लक्षद्वीप समूह में ही स्थित है, कवारती लक्षद्वीप समूह में ही स्थित है। यहाँ पे मूलतः रहते कौन हैं, मूलतः यहाँ के जो निवासी हैं वो गुजराती हैं, है ना, गुजराती। मूलतः यहाँ पे गुजराती जो भाषा बोलते हैं तो गुजराती यहाँ के मूल निवासी हैं, ठीक है ना, ये ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे भारत के द्वीप समूह। हमारा जो भारत का भौतिक प्रदेश है, टॉपिक बहुत बहुत लेंदी था, कंप्लीट होता है। कंटिन्यू साथ रहने के लिए थैंक यू, जय हिंद।